Hello and welcome to this lecture आज के इस lecture में हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि डबली लेंगलिस्ट पर आकेकरम की इस तरह के बाकी के बचेकराड ओपरेशन को परफॉर्म कर सकते प्रिवेज लेक्चर में हमने देखा था how to insert a node and how to traverse a whole list आज के लेक्चर के अंदर देखेंगे update operations and delete operations चले सबसे पहले हम बात कर लेता है हमारे update operation की updated node at the specific position in the list चले हमारे पास एक node है जिसको हमें एक specific position के अंदर insert करना है list के अंदर इसके लिए हमारे पास कुछ five steps available है चले one by one सभी को देखते है सबसे पहला step obviously get a new data हमारे पास already एक double link list available है तेके और वहाँ पर हमें किसी भी एक element को change करना है सबसे पहले हमें नया element चाहिए होगा जिसको हम update कराना चाहते हैं तो है हमारे पहला step होगे है तो वह position भी पहले suppose हमने decide करते हैं suppose position number one यानि कि यह वाले note है चले उसके बाद third step create a new pointer for traversing hall list तो हमने क्या किया एक नया pointer को यहाँ पर head के साथ point out कर दिया चले और यही pointer हम आगे जाकर loop through करेंगे चले तो देखे फोर्ट स्टेप वही है Traversing hall list until specific position प्रिवेस step में जो भी आपने एक नया pointer को बनाया था right और head के साथ point out किया यह pointer हमने specifically बनाया है यह में PTR के मदद से इस डेटा वाले पार्ट को अक्सेस कर देना है और equal to करके हमारे नए डेटा को अप्डेट कर देना है that's all तो यह हमारे कुछ five steps है right चले यह तो हमने देखा theoretically अब इसको हम practically देख रहते हैं वीस code के अंतर चले तो यहाँ पर हमने already कही सारे cases बना कर रखे right फिलाल हमारे काम का है case number five updated position वाला हमें UDF वहले तो create करना होगा ठीक है तो यहाँ पर मैंने सबसे उपर इसका prototype दे दिये देन अप्टर एड़ बोटम सपोज मैंने यहाँ पर इसको बराना चाहा ठीक है यह डिस्पले वाला हमने previous lecture के अंदर किया था इसवां को देते क्लैप्स यहाँ पर हम नए UDF को create कर ले ले ते हैं उप्डेट एट पोजिशन तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें चेक आउ अब दना होगा validation याद किजिए जो हम ओल्रेडी प्रिवेस लेक्चर के अंदर से put up करते आया है यहाँ पर हम किस तरह की validation ले लिखते थे याद कीजिए अगर हमारा head equal equal null होगा मतलब की हमें यहाँ पर print tab कराना है list is empty list is empty simple अगर head की value null हुई तो otherwise हमें क्या करना है अब user के साथ एक position और इन दोनों को अब में क्या कर लेना यूजर के तरू रिट्राइव कर लेना scanf की मदद से यहाँ पर पले एक message में इंसरक्त देता हूं enter position सबसे पले हम position को रिट्राइव करते है scanf के जरी उस position को इस तरह से रिट्राइव कर लेता है और add of position इसी तरह से अब हमारे पास है enter of value तिक है और हमें well variable को भी इस तरह से scanf कर लेना है चलिए अब हमारे पास position भी आ चुकी है और value भी आ चुकी है अब हमें क्या करना है एक simple नए node को create करना है याद कीजिए for traversing purpose लेकिन सबसे पहले वो point out कर रहा होगा हमारे first node को using head pointer clear चलिए बढ़ाई simple सा logic हमें एक for loop कुमानी है तो integer i is equal to 0 से start करना कहां तक position तक जो कि user ने अभी अभी डाली होगी then after i plus plus कर दिया और ptr को हमें आगे बढ़ाते है रहना है using ptr of next list clear और जब तक फॉलूप खुम जाती है मतलब की जब तक हमारी position नहीं आती है जब तक फॉलूप खुमती रहेगे और लास्ट में जब हमारा pointer जिस जगर पर रुका होगा उसके data part को हमें update करना है user ने जो value डाले थी उस से यानिकिवेल से तो यह हमारा logic होगी अपडेट सब्सक्राइब कर सकते हो अमने सिफ और सिफ वही steps को follow किये जो ने अभी अभी presentation के दर देखा हो एक कोई भी नई चीज नहीं चले मैंने यहां पर save किया और यहां से हम करते है रून चले अब हमारे पास पूरा एक menu आ चुका है तो सबसे पहले तो हम यहां पर कुछ dummy insert कर लेते है elements को सबसे पहले मैंने डाला 3 उसके बाद 4 उसके बाद 5, 7 तो अब मैं सबसे पहले तो हमारे list को print out करूँगा तो यह कुछ हमारे list आगी 3,4,5,6,7 चले अब हमें इन में से क क्या करना है update करना है तो update करने के लिए मुझे प्रेस करना होगा 5 चले तो मैंने प्रेस किया यहां से 5 यानिक अपडेट वाला operation चला तो मुझे पहले तो position डालने होगी सपोज मैंने यहां पर position डाली 2 तो यह 0 यह 1 और यह 2 तो 2 position पर मुझे एक नए element चाहिए सपोज 99 तो 4, 5, 6, 7 पहले था लेकिन अब 5 की जिगा पर किया चुका है 99 आ चुका है तो मुझे हमने successfully update वाला operation जो है वो पल लिया है अब हम यहां से करता है exit और अब हम देखते है हमारा next operation कौन सा है तो यह तो हो गया हमारा updated position वाला चली तो अब हमारे पास next operation है delete operation ठीक इंसर्ट ऑप आप delete कर सकते हो या फिर ending at the list या फिर specific position से आप उस node को delete कर सकते हो clear तो चले सबसे पहले हम देखेंगे how to delete a node at the beginning at the list देखें तो वह perform करने के लिए हमारे पाच कुछ चुनिंदा four steps available है देखें पहले step के इंदर आपको क्या करना है एक नए pointer को create करना होगा जो की head के साथ point out किया गया होगा तो मैंने यहां पर अब नाम दे दिया है Tamp अब तक हम traversing purpose के लिए जो भी pointer create करते थे उसका name हम रखते थे PTR लेकिन for deleting purpose हमने उसका name रखा है Tamp एक इसलिए मैंने यहां पर एक नए color code की मद्दे से उसको highlight किया तो Tamp variable को या फिर Tamp pointer को मैंने create किया साथ ही साथ first node के साथ उसको मैंने link up कर दिया by using this line Tamp is equal to head simple से बात है तो कि दूसरा step move head pointer to one step further head pointer जो की पहले इस first node को point out कर रहा था उसको मैंने आगे की और धकल दिया देखे previous slide के अंदर head तो पहले node को point out करता ही था लेकि Tamp ये पहले node को point out कर रहा है यानि कि first node को point out करने के लिए अब हमारे पास दो-दो अलग-अलग pointer से वाली बढ़े है लेकिन second step के अंदर हम क्या करेंगे इस head pointer को यहां पर तकल देंगे ठीके push-up कर देंगे second node कर तो वही हमने क्या देखिए second के अगर हम बाग मुव head pointer to one step further यहां पर आगे क्यों चबकि Tamp तो हमने अभी अभी first node के साथ indicate कि आई तो आगे तकलने के लिए मैंने simple क्या किया head of next को अगेन head के अंदर दाल दिया त्यान दीजिगा first head of next 2000 था जो कि next node का address रिप्रेशन कर रहा है इसलिए हमने उसको आगे तकल दिया using head is equal to head of next अब थर्ड श्टेप बढ़ाई ही है आपको डिलिट कर देना first node by releasing this temp pointer एक तो मैंने simple put up कर दिया free of temp and temp is equal to none that's all याद किजे आप यह same चीजम कर चुके है single linguist के deletion operation के अंदर वही चीजम नहीं आपर दो रहा है रिपिट के नहीं चीज कोई भी नहीं है तो simple करना है free कर देना है temp को then after उस dangling pointer को temp is equal to null की मदर से fill up कर देना है ताकि वो null pointer बन जा है clear then fourth step set first nodes previous to null अब यह बहुत important चीज़ है याँ दीजेग लेकिन यहाँ पर देखिए यह नोड गर डिलीट हो जाता है तो अब यह उसके बगल वाला नोड यह first node हो जाए ना right लेकिन यहाँ पर इसके previous part के अंदर already previous node का address था वो भी यह बाग को निकालना होगा इसले यहाँ पर मैंने क्या किया यहाँ पर मैंने null set कर दिखिए set first nodes previous is to null, so head of previous is equal to null, head of this previous is equal to null, clear, मतलब कि अब यह node previously किसी भी node को point out नहीं कर रहा, क्योंकि अब उसकी value obviously क्या हो जुकि है, null हो जुकि है, this is clear, तो यह हमारा final steps था, ठीक है, number four, और इस तरह से हमने समझा how to delete a node from the beginning position at the list, clear, तो चले, अब हम इसको practically perform कर लेता है, तो यहाँ पर सबसे पहले updated position तो हम पर देंगे collapse, और हमारे पास अब है case number six, delete from beginning, right, तो इस वाले UDF को, मैं यहाँ आपर कर दूंगा, पहले prototype, delete from beginning, और यहाँ पर हम नीचे की और बनाएंगे, इस position पर, void, delete from beginning, तो यहाँ पर again, सबसे पहले हमारे validation layer, वही, recheck कर देंगे, ठीके, if और else के मदर से, if के अंदर हमें बताएं, क्या लिखना है, head अगर null हुआ, तो फिर हमें simple सा, recheck कर देना है, list is empty, else, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमारा जो head, ठीके, उसको क्या करना है, आगे की और धकलना है, but याद कीजिए, presentation के अंदर, first step, हमें एक नया point create करना होगा, structure, node, temp, ठीके, and then after, उस temp को आपको क्या करना होगा, initialize करना होगा, head की मदर से, कुछ इस तरह से, ये हो जाने के बाद, आपको क्या करना है, head को आगे की और तक कर देना है, यानिकी head of next, यानिकी head one step further, वाले node को represent करने लगा, उसके बाद, आ and then after, आप time की मदर से क्या कर दो, null कर दो, ओके, ये हो जाने के बाद, आपको याद करना है, operation, head की previous location करनी है, आपको null, ये must necessary है, ये भी हमने समझा की होगा, तो ये हमारे simple steps होगे, delete from beginning, that's all, बस इतना ही करना थे, चले, अब इसको run करता है, और check कर लेते, लेकिन सबसे पह आपर, चले, अब मैं पूरी list को देखता हूँ, तो हमारे पास कुछ इस तरह के list available है, 3, 2, 4, 5, 6, अब हमें क्या करना है, delete a node from beginning, इसको हमें delete करना है, right, ये ही हमारा intention है, तो ऐसा करने के लिए मुझे कौन सा button जो है press करना होगा, यानि कि कौन सा operation perform करना होगा, press 6 for delete a node from beginning, तो थ्यान दीजेगा, मैंने यापर 6 को press किया, enter किया, अगेर पूरी list को मैंने देखा, display किया, तो ये देखे, 3 ओल्रेडी गायब हो चुका है, तो 2, 4, 5, 6, again हमारे पास आगे, अगेर आप 6 को press करोगे, delete from beginning, और पूरी list को visit करोगे, तो देखे, 2 भी यहां से चला जा क्लियर, यह कुछ का कुछ लोजिक हो गया, simple जा, ready, तो चली, अब हमारे पास next operation कोई सा है, वोम देख लेते है, next अगर हम बात करें, तो यहां पर देखे, पहले तो after delething our final list is, looks like this, तो यहां पर देखे, पहले तो after delething our final list looks like this, यहां पर है भी फर्स नोड को delete किया, यहां that's available, तो पहला step वही है, simple एक नए pointer को create कीजे, जो कि point out कर रहा होगा हमारे head pointer को, यानि कि first node को, उसके बाद second, traverse until second last node, यहां ती जगा, हमारा goal क्या है, यह last node को क्या करना है, हमें delete करना है, यह last node को हमें delete करना है, तो अब हमें इस traversing के लिए बनायागे pointer को, loop through करना है, जब तक कि आप second last node तक नहीं पहुंचा दे तक तक, यहां दीजेगा, अब आपको इस pointer की मदर से last तक नहीं जाना है, but second last position तक जाना है, इसके बाद आपको क्या करना है, delete last node, अब last node को delete किस तरह से करोगे, last node तक पहुंचना तो होगा, तो यहां दीजेगा, आपका जो यह pointer है तक क्योंकि हैं डबलील इंगलेज्ट है, आप आगे भी जा सकते हो, और पूछे भी जा सकते हो, तो using this, देखिए यहां पर, using this address 4000, जो कि किसका है, उसके आगे वाले node का है, तो यहां पर तो आप पहुंचे ही सकते हो, using temp of next, तो देखिए वही हमने किया, temp of next को हमने free कर द दिया, अब हमें यहां पर last node के address को क्या करना होगा, null की मदे से set करना होगा, देखिए क्यों, तो कि already, यहां पर next वाले node का address था, but अब next node रहा ही नहीं, वह तो delete हो चुका है, अब यहां पर हमें address भी क्या करना होगा, null set करना होगा, तो four number के step के अंदर हमने वही किया, using temp of next हमने इसको खत दिया, null, clear, चलिए, अब हम इसको खत देते है, practically implement, तो यहां पर सबसे पेले हमें और नए UDF को करना होगा, create, okay, समब 7 के अंदर, and delete from ending, ठीक है, सबसे पेले, यहां पर, हम उसको कर लेते है, prototyping, और अगें यहां पर नीचे आना के बाद, इस position पर हमें वो UDF create करना है, ठीक है, void delete from ending, सबसे पेले, वही हमारी पुरानी, validation layers, ठीक है, यह फोर, else के मदद से, कि अगर हमारा head pointer, null, हुआ, ठीक है, तो हमें simple क्या कर देना है, printer, list is empty, clear, and then after else के अंदर में क्या करना है, एक नए यह pointer को create करना, for traversing purpose, एक तो struct node, tam, उसके बाद, tam को सबसे पेले को, आप head के साथ, point out के साथ, यानि कि first node के साथ, and then after, आपको लुप कुमानी, तो यहां पर में वाई लुप कुमाऊंगा, तो अब दियां दिजिगा हमें कब तक रुमाती रहनी है, जब तक हम second last node तक नहीं यह लिखना है आपको, यह तो आप last node तक पहुंचेंगे, आपको एक step आगे की और देखना है, यहां पर में लिख दूँगा next, जब तक यह फुल्फिल नहीं हो जाती, या फिर यह रॉंग नहीं हो जाती, तब तक, मैं क्या करना है, हमारे tempo आगे की और तक कहलते रहना है तो using temp of next, कुछ इस तरह से, यहां पर दियान दीजेगा, temp of next, यानि की आगे वाला node, सिर्फ इतनी से अगर मैं बात करू, temp of next, यानि की current आप node पर है, उसके एक step आगे वाला node, लेकिन उसका भी आपने क्या लगा दिया, next लगा दिया, यानि की एक कदम और आप आगे बढ और वहाँ पर अब देखते हो, क्या उसकी value null नहीं है, अगर वहाँ उसकी value null है, तो आपको वहीं पर रुख जाना है, तो आपको आपको वाल लूप खतम हो जाएगा, यानि की second last node तक लूप खुमाने के लिए, ये आपको logic implement करना होगा, clear, चलिए, ये हो जाने के बाद, जहाँ पर भी last time आपका temporary pointer रुखा होगा, तो आपको पर देना है, free, यानि की delete कर देना है, then after ptr of next, sorry, temp of next, तो क्या कर देना है, नल की अम्रे से initialize कर देना है, clear, तो ये हो गया आपका second last node को, या फिर एकदम last वाल ले node को delete करने का logic, हाँ, second last node तक तो आपको ये loop कुमाने ह इसको कर रहे हो, last node को delete कर रहे हो, ठीक है, चले, देख लेता है, यहाँ पर, सबसे पहले save, तो अगिन यहाँ से कते है run, तो कुछ dummy data में पहले तो fill up करता है चाहता हूँ, आपके, चले, अब 9 के मते से मैंने display कर ली, मेरी पूरी list, तो कुछ इस तरह से मैरी list बनतर आ गई है, अब मैं इस last node को करना है delete, तो मुझे प्रेस करना होगा, 7, तो delete from ending, चले, तो मैं यहाँ से प्रेस किया 7, अब अगेन मैं पूरी list को चेक करूँगा, तो देखे, last node ज जो 5 था वो भी चाह चुका है, अगेन एक बार ओर करते है, तो देखे, अब 2, 2, 3, यानि कि जो 4 था वो भी चाह चुका है, तो हमारा delete from ending वाला operation भी, successful काम कर रहा है, तो यह कुछ इसका logic था, यहाँ पर आपको खास देन देना है, इस line का, temp of next of next, यानि कि फिलाल आप जह क्या उसकी value उनल ली है, वो आपने चेक कर लिया, तो यह थोड़ी important वाल लुक थी, अब हम देखते है, हमारे last operation को, जो कि है, delete a node from the specific position of the list, यह perform करने के लिए आपको कुछ, total 7 number के steps को follow खना होगा, तो यह पहला step, create a new pointer for traversing purpose, तो obviously हम एक temp को create करना है, जो कि head के साथ, point out कर र यूजर के तुरो आप पहले position भी लोग है, कि आपको किस position वाला node, delete करना है वो, suppose user ने बोला, position is equal to 2, तो आपको वो temp, one by one यहां तक ले कर आना है, using traversing, तीक है, उसके बाद, third step क्या होगा, create another new pointer for traversing, यह अंधी जगा, हमने एक और pointer को क्या किया, बना लिया, इसका नामे न ने रख दिया, temp 2, again उसको head के साथ point out कर दिया, अब इसका काम क्या होगा, देखिए, number 4, traverse until specific position minus 1, गांधी जगा, पहले इस temp को हमने user के द्वारा specified की गई, position तक ला दिया, traverse कर दिया, अब यह जो दूसरा हमने pointer बनाए ना, वो भी traversing के लिए बनाए, लेकिन इसको हम कहां तक खुमाएंगे, कहां तक traverse कराएंगे, user ने जो भी position डाली होगी, उसके ठीक, एक step backward तक, यान कि position minus 1 formula तक, user ने अगर position number 2 डाली, तो हमें यहां पर position number 1 तक इसको ला देना है, अगर user ने यहां पर position 3 डाली होदी, तो यह temp यहां होता, और यह temp 2 यहां होता, यान कि एक इस तरह से ला दिया, temp का जो previous part था, वो हमने डाल दिया temp 2 के अंदर, चैन दीजिगा, इस line को खास समझेगा, temp का जो previous part था, वो हमने डाल दिया temp 2 के अंदर, कुछ इस तरह से, ओके, तो automatically temp 2 यहां तक आ जाएगा, clear, चलिए, अब next part, हम इस link को यहां पर update करना है, चैन दी अब हमारा goal तो इसको delete करना है, तो ultimately हमें सभी links को update करना होगा, यह links यहां पर लानी होगी, यह links यहां पर, यह links यहां पर, और यह links भी यहां पर, इस तरह से, तो one by म चली update करना है links को, सबसे पहले इस link को हमने यहां पर point out कर दिया, तो देखे, temp of next, यानि कि यह, इसको हम इसलिए यहां पर मैंने line इस तरह से indicate किया, यह बहुत ही important चीज है, इसको note down कते जाएगा साथी साथ, temp of next part को, यानि कि next node के address को, हमने temp 2 के next part के अंदर update कर दिया, तो इस तरह से मैंने यहां पर इस तरह की line लिखी है, चली, अब next part, यहां से भी मुझे यहां पर line लानी हो चली, ते क्या की, हमने temp k next यानि कि 3000 जाएगा, टेंप के next यानि कि 3000 जानि कि 2000, उसके previous 3000 के previous यानि कि 2000, बोल्सकों मने कहां पर टाल दिया या, temp to के नि या फिर से या ढनि जानि जाने फिर से त्यां दिया, temp of next of prev is equal to temp two, यानि कि temp two के value क्या थि 2000 एज एग पर निन आपर मैं यान कि इस लोकेशन की बात कराओं में यह वाली लोकेशन को मैं 2000 से सेट कराना चाहता हूं जो कि टैंप 2 की लोकेशन की 2000 यहाँ पे तो ऐसा करने के लिए सबसे फेले मुझे यहां तक किसी ना किसी तरह से पहुचना होगा तो हमारे पास ओलड़ी देखिए टैंप का नेक्स पार तो होता ही है तेके उसकी मदर से आप यहां तक पहुच गे इस पूरे नोड के अंदर आपने प्रिवेस पार्ट को एक्सेस कर लिया तो भी किया है टैंप उफ नेक्स्ट ऑफ प्रिवेस यान कि यहां तक आप आप आ पास याद रखना है कि इस तरह से सभी लिंक्स को हम अपडेट कर आ रहा है क्लिर चलिए अब नेक्स्ट हमें जो बीच वाला नोड़े उसको करना है डिलिट टेके रिलीस करता है बाइस पूरे नोड को एक टैंपररी पॉंटर होल्ट कर रहा है पॉंट आउट कर रहा है पॉंटर को यह उसके बाद फाइनली आपकी लिस्ट कुछ इस तरह से दिखेंगी आप्टर डिलीशिंग तो फाइनली हमने हमारे पूरे लिस्ट के अंदर कोई एक स्पेसिफिक पोजिशन पर मौजुद नोड को डिलीट कर लिया एक यूजिंग स्पेसिफिक लोजिक्स लोजिक्स हमने खास समझा theoretically अब इसको हम one by one practically implement करेंगे लेकिन वो update कराने वाला पार था वो links कहां से कहां जाती है ठीक है वो हमारे लिए important था चलिए तो अब हम इसको देखते है practically चलिए तो यहां पर मैं इसको कर देता हूं collapse और एक और last हमारे case number 8 के अंदर मौजूद है delete at position अब इसको भी हमें कर लेना है implement तो यहां पर void delete at position उसके बाद यहां पर मैं उसी UDF को करूंगा create delete at position जब से पहले वही वाली है हमारी पूरानी validation layer हम लिख लेता है if else के मदद से कि अगर हमारा head point null होगा तो हमें क्या print करना है simple से बात तो हमें print करना है list is empty clear तो यहां पर मैंने वह message put up कर दिया list is empty चलिए otherwise अब में main जो काम करना है वह बना है else के अंदर सबसे पहले हमें user के थ्रू एक position को retrieve करना हो राइट user decide करेगा कि मुझे कौन सा node delete करना है वो तो मैं उसको scanf के इसरे user के थ्रू एंटर कर वा लेता हूं तो मैंने message pass कर दिया enter position then after scanf percentage d and address of position चलिए position आजाने के बाद हमें traversing purpose के लिए अगें क्या करना होगा एक node create करना होगा इसका नहों आप कुछ भी रख सकते हो ptr या फिर temp सबसे पहले इस pointer को हमें head के साथ point out करना होगा ताकि यह first node तक आजाए अब simple आप समझी चुके होगे हमें follow को मानी है ठीक है कहा कहां से कहां तक 0 से एक specific position तक अभी अभी युजर ने डाली होगी तो i less than position high plus plus simple और तब तक हमें हमारे pointer को आगे की और बढ़ाते रहना है using temp of next clear चलिए अब यह look घुम जाने के बाद हमें एक नए pointer को create करना है या दीजिएगा position minus one तक उसको point out करने के लिए यादा है आपको ठीक है तो मैंने यहां पर क्या कर दिया temp 2 को create कर दिया जो कि again कहां पर point out करता होगा initially अगर हम बात करें तो temp 2 जो है next नोड़ता होगा वो ले तो मैंने यहां पर simply लिख दिया temp of previous को आप temp 2 के इंदे डाल दो है simply clear उसके बाद और हां इस तरह से अगर आपको head के साथ point out नहीं भी करना तो भी यह चलेगा अब आपका जो next pointer है यान कि नया pointer temp 2 उसके next part को आपको कहां पर लए जाना है आपका जो पुराना pointer था उसके next part तक रात कीजिए का हमारा step number 4 तो ही हमने यहां पर किया हमारा जो final node था जो हमने first time traverse किया था उसके next part को यानि कि उसके आगे वाले node को हमें point out करना है हमारे previous node के साथ clear I think आप समझ रहे होगे चले उसके बाद temp of next यान कि हमारे आगे वाला node उसका previous part वो हमें डाल देना है directly यहां पर next node के previous part के अंदर clear that's all अभी सभी links अब्डेट हो चोगे अब हमें क्या करना है वो बीच वाला जो हमारा pointer था so temp उसको कर देना remove free कर देना कुछ इस तरह से and then after आप उसको क्या कर सकते हो नल pointer भी बना सकते हो कुछ इस तरह से अब सभी काम हमारा हो चुका है एक डिलीशिंगा चला अब भी इसको कर लेते हैं यहां पर verify by running this program कि सब से पहले मैं कुछ ड़्मी लिस्ट बनाना चाहता हूँ चला मैंने लिस्ट को कर दिया प्रेंट हमारे पाच कुछ इस तरह के नॉट्स अवेलिबल है डेटा 12345 अब मैं क्या करूंगा प्रेस करूंगा 8 तो यहां पर मैंने प्रेस कर लिया 8 यान कि डिलीट अ पोजिशन यान कि डिलीटर नोड फॉर्म स्पेसिफिक पोजिशन त अब देखिए 3 डिलीट हो चुका है जो कि इन दोनों के बीच में था यान कि सेक्सेफुल हमारा डिलीटर स्पेसिफिक नोजिशन वाला काम कर रहा है ठीक है और हमारे पास आई थिंक टाइप उप स्पेलिंग है येस डिलीटर पोजिशन चले अगे अगरता है इसको रॉ एक पुछ प्रुमीडेटा फीट से में यहां पर इंसर्ट कर लेता हूं अब मुझे इस फॉर को क्या करना है डिलीट करना है तो मैं प्रेस करूंगा नाई तो मुझे यहां पर पोजिशन डालना होगी तो देखिए इस फॉर की पोजिशन क्या होगी जेरो वण टू और तो मुझे यहां पर पोजिशन डालनी है 3 तो अब मैं अगर इस पर कराऊंगा तो देखिए 4 successfully delete हो चुका है जो कि इन दोनों के बीच में था तो I think हमने सभी operations one by one follow कर लिए है implement कर लिए है तो इस तरह से हमारा जो final program है वो यहां पर finish होता है तो इसको भी आप सभी CRUD operation one by one देखे थे pictorial representation के थ्रूबी और साथी साथ practical implementation के थ्रूबी वो भी हमने सम यहां पर perform कर लिए double English के अंदर है तो I hope आपको समझ में आया होगा दोनों का difference क्या है किस तरह से दोनों के अंदर कुछ similar artists को करते हुए यह सभी CRUD operation साप perform कर सकते हो simple difference इतना था single English के अंदर आप only forward direction के अंदर ही traverse कर सकते हो लेकिन यहां पर double English के अंदर क्यूंकि सभी node आगे भी जा सकता है और पिछे भी जा सकता है using previous and next links तो यहां पर आप backward direction के अंदर भी साथ ही साथ traverse कर सकते हो यह दोनों का difference नहीं अब आम इस lecture को यहां पर करते है finish और अब आपको क्या करना है जो भी हमने अभी देख पड़ा उसका revision कर लेना इसको practically implement कर लो आप single link list वाले सभी operations और double link वाले सभी operations ओके आप बित्वक है को इसकती hiç अंदर क्रिए कर दोक्रों कर दो मिलigent कर दो यह दो ढ़िए गनदर में कर फánd chopped पज़ा उगे है